हाई गाईज वेलकम बेक टो माई चानल मैं मुसुका माउर मेरे चानल पर फिर से एक बर आपको स्वागत है तो आज अगेन मैं एक रेसिपी लेक आई हूँ और यह एक ऐसी रेसिपी है कि अगर आपने इसे अपने लच में या पर ब्रेक पास्ट में या पर डिलर में आपने खा लिया पंदला दिन तक तो बॉड़ी फैट जो है आपका मैं यहां पे आपके बेट की बात नहीं करी हूँ यहां पे आपके चर्बी की बात करी हूँ जो आपके पेट में जमी हुई है कमर में जमी हुई है थाइस में जमी हुई है हिस में जमी हुई है तो यह उसको पुरी तरह से पिघला देगा बहुत अच्छे से पिघला देगा और यह भी बतारिएंक क्यों पिघलाइगा विकास इसमें नो कार्बोहाइड्रेट बिल्पुल भी नहीं है यह जीरो कार्ब रेसिपी है और बहुत ही दिलिशियस रेसिपी है यह थोच में नो कार्म की को का और लुप मझे लिड़निया। हम उसमें की में मीन में नो पूरिम दम अस personne किया। मैं कि दूटन की है कि बताना है यह जएक कि अद्य का नहीं करें कि बता ना समय को 늦ेशिए्या किball यह है जो एक टाइम आपको लो काप मेल अपनी उसमें आड करना चाहिए इसे क्या है कि आपकी जो भी जो एनेजी आपकी ही बॉड़ी से लेता है और वो किस रूप में लेता है चर्वी यानि कि पैट रूप में लेता है तो टाइम दूदिस नहीं करते हैं वीडियो के तरह सब्सक्राइब नहीं किया है फटा हट से सब्सक्राइब कर लिजे और पगल में छोटी सी बैल आइकल लगी है उसे प्रेस करना बिल्कुल भी ना मन भूलिएगा तो चलिए चलते हैं वीडियो कि तो फ्रेंड्स इस डिश को बनाने के लिए आपको चाहिए गोभी और आपको इसे हलका सा दर-दरा कर लेना है या फिर फोर प्रोसेसर में कर लेना है और मतब इस तरह से आपको छोटे मैंने तो कट किया हुगा है अगर आप चौप करना चाहे तो चौप कर सकते हैं और एक चीज़ धियाम रखे है गोभी के नीचे के जो डंटल है जो उसका हा सकते हैं लेकिन आज मैं जो तरीका आपको बताऊंगी उस तरीके से आप गोभी खा सकते हो क्यों क्यों कि मैं भी एक थाइराइड पेशेंट हूँ और मैं इसे लेना हूँ आपको एक पानी चड़ाना है और उसमें नमक डालना है दैन उसके बाद ये सारी गोभी डाल के आपको बॉयल करना है अच्छे से बॉयल करना है गोभी थाइराइड पेशेंट खा सकते हैं अपने मन से चीज निकाल दीजे कि थाइराइड पेशेंट को भी बिल्कुल नहीं खा सकते हैं और इसमें कार्स बिल्कुल भी नहीं होते हैं तो वेट लॉस का फैट लॉस का य भी चीजिसे घरी ते को तो फिक्षांथ जिशना ए पानी लाइण पिल्कुल वी अप्रहें एक ठीकिल की ड़क्राएक प़नाना और फिक्षाय है जुआ तो पानी दालेकि मेरे से पैं टीक है तो यह कुपी मैंने आपको पूरी दिखाई है यह मेरे 3-4 दिन का जो है वो लंच है और में हमेशा से मील बना के अपने फ्रिज में स्टोर करती हूं सिज मुझे जब भी भूक लगती है बना लेती हूं और साथ ही साथ यह जो ऑल है यह जो ऑल मैं चार से पांस दिन में चा अपने तो जब लगे आप उसे कॉर्डिक मनाइगा मैं समें हरी मुष डालूंगी प्यास डालूंगी टमाटर ढलूंगी धेर सारे मसाले डालूंगी जो भी मसाले आप खाना चाहते है वो खाईए इस आपको डिलिशीयस बनाना है और जी भर के खाये इसे बहुत टेस्ट अपमेल मसाले डालूंगी जो भी मसाले आड़ करना थाए गल लासु मताद हो आपको लासु में आपको लेजराट नहीं आपकर करको big सHeart आपकांट करना है इसे लिए में आपको लोग्यामैर्स डाला रही हम आपको भी में बहुत चैसीज डाले हैं प्रवलटे रैसिपी करते हो इस तरह से आपको ब्राउन करना है और बस यह ध्यार नखिएगा कि जो भी लोगों के मन में होता है कि गोभी है वो थाराट पेशन नहीं खा सकते तो यह चीज में उनके मन से निकालना चाहती हूँ बिकॉस मैं अब में लांच डिनर आप इसे डिनर में ले सकते हो ब यह देगिं मेरा जो प्याज है वो ब्राउन हो चुका है अ बनाना और जासा भी आपस के मत घाना पनता तह हो जैसे कि हमारे मेह यूपी साइड में हम ऐसा खाना पसंद करते हैं बाहर के साउति के ज़सा भी खाना पसंद करत यह बैसीत ईसथा बना गार की खाये तो हर जि दमाटेय को पाउड़ एक फिरम्साले जो हमारे साहिश्ट पाउडन आपको पसंद है आम्स पाउडर पही आपको पसंद तक पाउडम अपोमिगा अच्छी अजया तपनी इसके बाद यह जो गोभी थी इसे मैने अप्ज़ग दिया ताकि जो प्याज जो अच्छी कर जानके इसका पानी भी अच्छ सूख गया है तो डिश खाएं इंजॉय करिए बोडी फैट पूरी तरह से गला के रख देगा अगर आपने खाया इसे विकास नो काब डिश है ये कीटो वाले भी खा सकते हैं आप इसे पोहाब हो सकते हैं इस तरह की जो नो काब रेसिपी हैं इस समय में आपसे शेयर करती रहूंगे जिससे की बोडी फैट कम करें अब बारी है वेट लॉस की नहीं बोडी फैट कम करने की जो मेरे लिए बहुत ही एक सरदर्द बंग चुका था लेकिन आज की देट मैंने अपना बोडी फैट भी करें और मेरे साथ पिक्चर जरूर टैक करिएगा इंस्टाग्राम पे जिसकी आइडे है सुबंशंशाइन खाने में बहुत टेस्टी लगता है तो दो-तीन दिन का ये मेरा हो गया है और इसे मैं निकाल के फ्रिज में द्रग दूँगी खाईए इस डिश को बनाना कितना असान है जैसे आप घर में हर्टीज बनाते हो वैसा ही इसे कुछ भी मैंने तीम जाम आड नहीं किया है जीरो का ब्रेस रेसिपी है अगर एड करोगे तो बोडी पैड जाएगा ही जाएगा जो सबसे इंपोर्टेंट अब कर भी नहीं चाहरा तो कोई प्रॉब्लम नहीं है लेकिन आपका फैर जाना बहुत ही जरूरी है मैंने एक अपना नया चानल भी स्टार्ट किया है लिंक उपर आपको शोर रहोगा उस पर जाके क्लिक करी है जहां पर मैं हेर केर रूटीन, ब्लोग्स, स्किन केर रूटीन अगर बहुत सारी स्टो स्कूअ आपको कि ऐसा जल झाल जिब अजय और ओब सोर सै डापको शोरूरा जिल प्रूब्लम नहीं है जब análा बहुति को जब लिदर की जब है जह स्लें स्टोरूू।